तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung Galaxy की पांच ऐसी सेटिंग के बारे में जिस सेटिंग को ऑफ करके आप अपने मोबाइल की जो बैटरी की चलने की जो कैपेसिटी है, बोल सकता है चलने का ड्यूरेशन है, उसको इंक्रीज कर सकते हैं और साथ साथ आपकी प्राइवेसी को भी और सिक्योर कर सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे क्या ये सेटिंग है, कहाँ मिलने वाली है और एक्चुअल में कैसे इसको कर पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको पांच सेटिंग बताने वाला हूं जिससे आप अपनी मोबाइल की बैटरी सेव कर सकते हैं और प्राइवेसी को मेंटेन करके रख सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे ले चलता हूं, यहाँ पर मैं डिस्प्ले पे लगा दूंगा और वहां से आप देख देख के सेटिंग को कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे पहले जो सेटिंग बताने वाला हूँ वो दोस्तों वो है बैटरी सेवर को लेके। आपको पता होगा दोस्तों बैकग्राउंड में डेटा बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, या बोल सकते हैं बैकग्राउंड में बहुत सारी ऐप्स रन करती हैं जिससे बैटरी भी जाती है और वो मोबाइल को बीच बीच में मतलब मेमोरी को भी घेरती है, जिससे मोबाइल भी आपका हैंग होता है। दोस्तों ये वाली ऐप्स को कैसे आप देख सकते हैं और कैसे उसको ऑफ कर सकते हैं ताकि वो बैकग्राउंड में रन ना हो और उसका डेटा को भी ऑफ कर सकते हैं, कैसे वो बैकग्राउंड में डेटा भी यूज़ ना करें। तो उसके लिए सबसे पहले देखने के लिए बता रहा हूँ, उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में और जाना है डिवाइस में। डिवाइस केयर में जाने के बाद आपको जाना है बैटरी में। बैटरी में जाने के बाद सबसे ऊपर जाना है सिंस लास्ट फुल चार्ज में। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, सिंस आप ये देख रहे हैं जैसे गूगल ऐप लिखा हुआ है, नीचे आपको दिख रहा होगा background usage six hour twenty three minutes, Samsung internet ten minute, ये आपको इतनी सारी ऐप्स मिल जाएगी। सबसे ज़्यादा बैकग्राउंड में कौन सी रन करी है आप देख रहे हैं, जैसे WhatsApp business one hour seventeen minutes, ये सारी ऐप के नाम मिल गए। अब आपको इसको बैकग्राउंड से हटाना है ताकि ये बैकग्राउंड पे रन ना हो और इनका डेटा भी है उसको भी ऑफ करना है। मैं एक नॉर्मल चीज़ बता रहा हूँ, आपको जो सी ऐप को करना हो आप उन ऐप को वहाँ से हटा सकते हैं, जिससे आपकी बैटरी भी और आपका मोबाइल की मेमोरी भी फ्री हो जाएगी। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ बैक आने का जाना है ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद आपको उन ऐप को सर्च मारना है जो बैकग्राउंड में डेटा यूज़ कर रहा है। लाइक मैंने व्हाट्सअप बिजनेस देखा था, तो मैं यहाँ पर आपको ले चलता हूँ व्हाट्सअप बिजनेस पे। ये मेरा व्हाट्सअप बिजनेस आ गया है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर बैटरी वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ है अलाउ background activity, आपको उसको कर देना है ऑफ। यहाँ ऑफ करने के बाद क्या होगा दोस्तों, ये बैकग्राउंड में जितना भी आपका डेटा खराब होगा वो ऑफ हो जाएगा और बैकग्राउंड में रन होना बंद हो जाएगी। बट एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर व्हाट्सअप पे आप कोई सी भी ऐसी चैटिंग वाली ऐप्स को करेंगे तो आपका डेटा, आपके पास मैसेज आना भी बंद हो जाएंगे। तो आप ये थोड़ा देख के करिएगा। ये एक तो ये हो गया। उसके बाद अगर आपको उसका डेटा भी ऑफ करना है कि बैकग्राउंड में डेटा भी यूज़ ना करे, तो उसी के ऊपर आप जाएंगे मोबाइल डेटा में और आप उसको अलाउ बैकग्राउंड डाटा, ये ऑन रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, आप इसको ऑफ कर सकते हैं कि ये डेटा ना यूज़ करें। तो दो सेटिंग दोस्तों ये हो गई हैं। दो सेटिंग नहीं, एक ही सेटिंग है, एक ही सेटिंग से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने एक डेमो व्हाट्सअप बिजनेस पे बताया, ज़रूरी नहीं कि आपको व्हाट्सअप पे ही करना हो। लाइक गूगल हुआ और बहुत सारी ऐसी ऐप्स होती हैं जो लाइक गेम्स हुए जो बैकग्राउंड में यूज़ होती हैं, आप उसको ऑफ कर सकते हैं दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों सेकंड फीचर बताने वाला हूँ, वो भी बहुत कमाल का है। दोस्तों होता क्या है, कुछ उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ। पहले तो यहाँ पर प्राइवेसी वाले ऑप्शन में सेटिंग में जाने के बाद आपको प्राइवेसी का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक ऑप्शन है सेंड डायग्नोमेटिक डेटा। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है Samsung would help to improve our product and service your phone include diagnostic software that may date. Software के यूज़ के लिए वो कुछ आपका डेटा ऑटोमेटिकली कलेक्ट करते हैं from your phone if agree. अगर आप एग्री करते हैं तो कुछ डेटा, सारा डेटा नहीं बोला उन्होंने, कुछ डेटा आपका कलेक्ट कलेक्ट करते हैं ताकि सॉफ्टवेयर को अच्छे से इम्प्रूव कर सकें। अगर आप नहीं चाहते कोई भी आपका डेटा यूज़ ले या बोल सकते हैं कैप्चर करे तो आपको इसको डिनाई करना होगा। अगर आप इसको ऑफ करने जाएंगे तो यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ I agree से आपको ऑफ करना होगा और यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं डायग्नोस्टिक डाटा क्या है, आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो आप यहाँ पर पूरा पढ़ सकते हैं कि कौन कौन सा डेटा वो कलेक्ट करता है। ये तो हो गई दोस्तों दूसरी सेटिंग। जो तीसरी बताने वाला हूँ दोस्तों वो है प्राइवेसी मैनेजर को लेकर। दोस्तों होता क्या है, कुछ ऐसी ऐप्स होती हैं जो बैकग्राउंड में आपसे बिना बताए कुछ परमिशन को जब आप ऐप इंस्टॉल करते हैं तो फटाफट अलाउ कर देते हैं। और कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जिनको कुछ परमिशन की ज़रूरत नहीं होती, वो फिर भी ऐसी परमिशन ले लेती हैं और बैकग्राउंड में आपका डेटा को एक्सेस करती है। लाइक कॉन्टैक्ट्स हो गए या आपके मैं कैमरा हो गया, कॉल लॉग्स हो गए। लाइक मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर कॉन्टैक्ट पे, तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास 25 ऐप मेरी कॉन्टैक्ट को एक्सेस कर रही है। आप चाहते हैं कि इसमें से कोई सी भी ऐप ऐसी है जिसको उसको कॉन्टैक्ट की ज़रूरत नहीं है, अगर है तो आप नहीं चाहते कि मैं आपके कॉन्टैक्ट को एक्सेस करे तो आप उसको डिनाई कर सकते हैं। लाइक दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐप दिख रही होंगी। आप चाहते नहीं कि कोई भी ऐप आपकी कोई ऐसी ऐप है जो आपका डेटा को ना ले, लाइक सैमसंग क्लाउड है, आप नहीं चाहते कि आपके सैमसंग क्लाउड नहीं हटेगा। लाइक यहाँ पर आप देखेंगे ये माई फ़ोन है या मैसेज है, इतने सारी ऐप, लाइक गैलरी, आप नहीं चाहते कि गैलरी आपके कॉन्टैक्ट के डेटा को एक्सेस करे तो आपको वहाँ जाना है उस ऐप पे और उसको वहाँ से डिनाई कर देंगे तो वो ऑफ हो जाएगी और आपके डेटा को वो कलेक्ट नहीं करेगी। ये तो एक नॉर्मल मैंने कॉन्टैक्ट बताया। यहाँ पर आप देखेंगे कितने सारे दिया है, calendar, call logo, contact, locations, microphones, physical activity, SMS. Like SMS आपकी कौन कौन सी ऐप आपके एसएमएस को एक्टिविटी को एक मैनेज कर रही है, बोल सकते हैं एसएमएस का डेटा वो कलेक्ट कर रही है। लाइक अमेजोन, बजाज फाइनेंस, आप नहीं चाहते कि आपके एसएमएस को कलेक्ट करे तो आप यहाँ से डिनाई कर सकते हैं। और डिनाई करने के बाद होगा क्या, वो आपके मैसेज को ऑटो रीड नहीं कर पाएंगे। तो आप ये जितने भी देख रहे हैं, आपको लगता है कि जिसको नहीं देना आप उसको डिनाई कर सकते हैं और वो वहाँ से इसका यूज़ नहीं कर पाएगा। स्टोरेज, टेलीफोन, लाइक टेलीफोन कौन कौन सा यूज़ कर रही है ऐप, तो ये आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, आप यहाँ से उसके परमिशन मैनेज कर पाएंगे। जितनी भी सारी आपको ऐप दिख रही है, आपको नहीं चाहना कि वो ले तो आप उसको यहाँ से डिनाई कर सकते हैं। लाइक फेसबुक क्यों ले रही है टेलीफोन परमिशन, उसको ज़रूरत है नहीं। तो आप ऐसे ही जितनी भी सारी ऐप आपको दिख रही होंगी, सब ऐप को आपको देखना है और देखने के बाद उसको डिनाई कर देना है।
तो दोस्तों ये तो हो गया तीसरी सेटिंग। जो चौथी बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी बहुत कमाल की है। लोकेशन को लेके दोस्तों कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जो बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा आपकी डेटा को कलेक्ट करती हैं। कुछ ऐप्स नहीं, कुछ सेटिंग ऐसी होती हैं जिससे आपकी एक्यूरेसी को कलेक्ट करती है लोकेशन की, तो उसको कैसे ऑफ करें, तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ लोकेशन वाले ऑप्शन पे। लोकेशन पे ऑप्शन क्या जाना है आपको, यहाँ पर improve accuracy पे। बाय डिफॉल्ट ये जो ऑप्शन है आपको दिख रहा होगा वाईफाई स्कैनिंग और Bluetooth scanning by default on रहता है दोस्तों। ये करते क्या है, जब भी आपका वाईफाई और ब्लूटूथ ऑन होगा, या बोल सकते हैं ये बाय डिफ़ॉल्ट पीछे से एक्सेस करता है वाईफाई और ब्लूटूथ को, जिससे आपकी एक्यूरेसी को मेंटेन कर रखे लोकेशन को, कि आपका करेंट लोकेशन आपको पता कर सके। अगर आप नहीं चाहते कि कोई भी आपकी एक्यूरेटी लोकेशन लें तो आप इसको ऑफ कर सकते हैं। और इसको ऑफ करने से आपका फ़ायदा क्या होगा, ये बैकग्राउंड में रन होते रहते हैं ऑटोमेटिक, तो आपकी इसकी यहाँ पर बैटरी भी सेव हो जाएगी दोस्तों। इससे बैटरी भी सेव हो जाएगी और आपकी प्राइवेसी भी मेंटेन रहेगी। उसके बाद दोस्तों तीसरा बताने और लास्ट बताने वाला हूँ, सॉरी फिफ्थ वाला बताने वाला हूँ। होता क्या है दोस्तों, कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं या कुछ वेबसाइट्स ऐसी होती हैं जहाँ पर आप जाते हैं और उसके बाद वो बैकग्राउंड में कुछ ऐसी ऐप्स को रनिंग कर देती हैं और सारी ऐप्स आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाती है बिना आपके परमिशन के। आपने देखा होगा कभी कभार कुछ ऐसी ऐप्स होती हैं, आप देखते हैं अरे मैं तो इंस्टॉल नहीं करी, कैसे इंस्टॉल हो गई हैं। तो ये ऐप्स कैसे इंस्टॉल हो जाती हैं, वो भी गूगल प्ले स्टोर से नहीं और गैलेक्सी प्ले स्टोर से नहीं, ऐसी ही हो जाती हैं। तो उसको कैसे बचा जाए ताकि कोई भी अननोन ऐप्स विदाउट आपकी परमिशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं हो। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है बायोमेट्रिक एंड सेटिंग में। यहाँ जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, एक ऑप्शन मिलता है install unknown ऐप। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इतने सारे यहाँ पर ऐप्स मिल जाएंगे, जितने भी आपके मोबाइल पर ऐप्स हैं। यहाँ ऐप्स देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको सारे ऐप्स मिल जाएंगे। बट एक चीज़ आपको देखना है दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे सब ऐप्स के नीचे not allowed, not allowed दिख रहा होगा। किसी ऐप के पीछे, किसी ऐप्स में आपको अलाउड भी दिख रहे होंगे। लाइक मेरे पास यहाँ पर मैंने सब हटा दिया, लाइक ये वाला अलाउड है, तो आप इसको यहाँ से डिनाउ कर दीजिए, ऑफ कर दीजिए, ताकि कोई भी ऐप आपके विदाउट परमिशन के कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल ना कर पाए आपके मोबाइल के, जिससे आपकी सिक्योरिटी भी बनी रहेगी और फालतू के ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं होंगे जो कि डेटा को एक्सेस करते हैं। दोस्तों ये पांच सेटिंग जो कि मैंने बताई बहुत काम की ऐप सेटिंग्स हैं। अगर आप अपने मोबाइल में इन सेटिंग को यूज़ करके रखेंगे या एनेबल करके रखेंगे तो आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा दोस्तों। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी हो तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।